अगर आपके शरीर पर कहीं खाज, खुजली, दाद, कुष्ठ रोग या पेट साफ ना होना आदि समस्या होने पर आप इस video को अंत तक देखें, क्योंकि मैं आपको एक ऐसी वनस्पति बताने वाला हूं जिसके प्रयोग से आप ये सारे रोग दूर हो सकते हैं। तो आपने रोडों के किनारे, स्टेशन पे या सड़क के किनारे या खाली पड़ी बंजर ज़मीनों पे आपने ये satyanashi ka paudha ज़रूर देखा होगा। ये सत्यानाशी के पौधे रंग रूप में दो प्रकार के होते हैं, एक सफ़ेद रंग का और दूसरा पीले रंग का, जिसको येलो सत्यानाशी के नाम से जानते हैं। येलो सत्यानाशी आपको ज़्यादातर देखने को मिलता है, परंतु जो सफ़ेद वाला है ये बहुत कम मात्रा में दिखाई देता है। तो आप जो देख रहे हैं ये श्वेत स्वर्ण क्षीरी है। तो जानते हैं कुछ इसके परिचय के बारे में, फिर इसके गुणधर्म के बारे में और इसको हम कौन सी बीमारी में किस प्रकार प्रयोग में लाते हैं, ये सारी जानकारी आज हम इस video में बताने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं कुछ इसके सामान्य से परिचय के बारे में। तो इस स्वर्ण क्षीरी को आप कहीं से भी तोड़ेंगे तो इसमें पीले पीले रंग का एक पदार्थ निकलता है, जिसके कारण इसको स्वर्ण क्षीरी के नाम से जानते हैं। कुछ लोगों के मतानुसार माना जाता है ये रोगों को शत प्रतिशत सही कर देती है, इसलिए इसको सत्यानाशी के नाम से भी जानते हैं। वर्णक्षीरी, कंचन क्षीरी, पीत दुद्धा, कटुपर्णी, पीलाधतूरा, सत्यानाशी, स्वयं कांटा, भड़वाड़ा, कांटे धोतका, मिल धरतता, सोन खीरनी, ब्रह्मडंडी आदि नामों से जाना जाता है। यह वनस्पति अमेरिका की मूल निवासी है, परंतु भारतवर्ष में ये अब हर जगह उत्पन्न होती है। इसका पौधा आपको दो से चार फीट ऊंचाई तक झाड़ीनुमा दिखाई देता है। इसके ऊपर से नीचे तक आपको कांटे ही कांटे दिखाई देते हैं। इसके कांड थोड़ा सा सफ़ेद रंग का होता है और इसके पत्तियों पर भी सफ़ेद आभा रेखाएं खिंची होती हैं। इसके फूल चमकीले पीले रंग के या सफ़ेद रंग के एक से डेढ़ इंच लंबे चौकोर कांटे युक्त होते हैं और इसके फल आप देख लें कुछ इस प्रकार कैप्सूल के आकार में होते हैं। इसके अंदर बीज ये कच्चे होने पर सफ़ेद रंग के और पक जाने पर ये लाही की तरह, जिसको हम राई राई कहते हैं, राई के बीज के समान काले हो जाते हैं। तो इस वनस्पति का प्रयोग हम इसके बीज, रस, जड़, तना आदि का हम कर सकते हैं, परंतु इसके बीजों का प्रयोग करने से पहले आप किसी जानकार वैद्य के अनुसार इसका प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि ये विषघ्न होते हैं। इसके गुणधर्म की बात करें तो ये कफ पित्त को दूर करता है और इसका बाहरी प्रयोग, इसका दूध, पत्र स्वारस और इसके बीजों का तेल व्रण शोधन, व्रणरोपण एवं कुष्ठ घन होता है। इसकी जड़ का लेपन सूजन और विष को दूर करता है। इसके बीज वेदना को दूर करते हैं। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन या कब्ज की समस्या बनी रहती है तो आप इनके बीजों को ले लें और दोनों हथेलियों के बीच में आप आपस में रगड़ते हैं तो आपका पेट बहुत बहुत अच्छी तरह साफ हो जाता है। शुक्र या शुक्र या शुक्र प्रमेह की दिक्कत है तो आप इसकी जड़ को ले लें और इसका जड़ का पाउडर बनाकर आप एक से दो ग्राम की मात्रा में दूध के साथ सेवन करते हैं तो आपके शुक्र प्रमेह या शुक्र की समस्या दूर हो जाती है। नेत्र रोग या आँखों की समस्या होने पर आप इसके दूध की एक बूंद और तीन बूंद घी मिलाकर आँखों में अंजन की तरह लगाते हैं तो आपके आँखों का शुष्क रहना, आँखों से पानी निकलना, धुंधलापन दिखना आदि समस्याएं दूर हो जाती हैं। कांस श्वास होने पर आप इसकी जड़ का चूर्ण आधे से एक ग्राम गुनगुने जल या दूध के साथ सुबह शाम पिलाते हैं तो आपके शरीर से कफ ये निकाल देता है, अथवा इसका पीला दूध चार से पाँच बूंद बतासे में डालकर खाने से भी लाभ होता है। पेट में दर्द होने पर आप तीन से पाँच मिलीलीटर पीले दूध को दस ग्राम घी में मिलाकर खाने से आपका उदर रोग मिट जाता है। इसका तेल विरेचन का गुण रखता है, परंतु सब मनुष्यों में इसका प्रभाव सामान्य नहीं होता है। किसी को तीन चार दस्त होते हैं तो किसी को पंद्रह से सोलह। मूत्र विकार या आपकी मूत्र नाली में जलन होने पर आप इसका 20 ग्राम पंचांग को 200 ग्राम पानी में भिगोकर आप हिमक्वाथ बनाकर पिलाते हैं तो आपके मूत्र की वृद्धि होती है और मूत्र नाली की दाह और सूजन भी दूर हो जाती है। कमला या जलोदर होने पर आप 10 ग्राम गिलोय का रस और इसके तेल की करीब आठ से दस बूंद डालकर सुबह और शाम पिलाने से आपका कमला रोग ठीक होता है। जलोदर होने पर आप इसका पंचांग का स्वारस पाँच से दस ग्राम दिन में तीन से चार बार पिलाते हैं तो आपका मूत्र खुलकर आता है और आपके पेट में जमा हुआ पानी बाहर निकल जाता है। ये नपुंसकता को भी दूर करता है। आप इसकी छाल करीब एक ग्राम और बरगद का दूध दोनों को गर्म करके चने के बराबर गोलियां बना लें और चौदह दिन तक इसका आप सेवन करते हैं सुबह शाम तो आपकी नपुंसकता भी दूर हो जाती है। स्वर्ण क्षीरी का तेल या इसका रस या इसका दूध आपके स्किन प्रॉब्लम के लिए रामबाण साबित होता है। आपके पुराने से पुराने घाव, जख्म या चकत्ते, दांत, खाद, खुजली, स्किन प्रॉब्लम में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ना भरने वाले घाव इसका दूध लगाने से पुराने से पुराने या बिगड़े हुए फोड़ा फुंसी भी स्वच्छ होकर भर जाते हैं। तो इस स्वर्ण क्षीरी का तेल बनाने की विधि के ऊपर हमने एक video बनाई थी जो आपको डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रीन पर उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां जाके देख सकते हैं। तो इस स्वर्ण क्षीरी की महत्वपूर्ण जानकारी हम यहीं समाप्त करते हैं और हम कल फिर मिलेंगे एक नई वनस्पति जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।